Hello and welcome back to all dear students. Welcome to Career Planet. Myself Shelly Gurwani, your chemistry mentor, and today we are going to discuss solid state. तो बच्चों solid state में अगर हम पिछली क्लास में देखें तो हमने Packing Efficiency, संकुलन दक्षता पढ़ लिया था, नहीं पढ़ा था। संकुलन दक्षता पढ़ना है, है ना। हमने जान लिया था कि संकुलन दक्षता में अगर मैं बात करूं कि सिंपल क्यूबिक, हमने कणों की व्यवस्था पढ़ ली थी और संकुलन दक्षता लिख ली थी, डिराइव नहीं करा था, तो पढ़ा तो था लेकिन प्रूफ नहीं करा था। तो बच्चों अगर मैं बात करूं कि भाई वर्गाकार निबिड़ संकुलन है, मतलब कणों को एक दूसरे के ऊपर रखा जाए रेगुलरली, ए ए प्रकार की व्यवस्था, तो हमने कहा था संकुलन दक्षता आएगी बावन पॉइंट चार परसेंट। अगर बीसीसी पैकिंग है तो बच्चों हमने पढ़ा था एरिया जो पैक होता है वो सिक्सटी एट परसेंट है ना, जो ऑक्यूपाइड वॉल्यूम है, संकुलन दक्षता जिसे कहते हैं, वो सिक्सटी एट परसेंट। और अगर मैं एफसीसी की बात करूं तो वो सेवेंटी फोर परसेंट, एचसीपी भी सेवेंटी फोर परसेंट होता है। लेकिन तीन डेरिवेशन हमारे कोर्स में है, एससीसी वर्गाकार निबिड़ संकुलन का, बीसीसी काय केंद्रित निबिड़ संकुलन का, और एफसीसी यानी कि सीसीपी घनीय निबिड़ संकुलन, जिसकी कोष्ठिका जो बनती है ना बच्चों, वो बनती है फलक केंद्रित कोष्ठिका, है ना, जिसका आंसर हमारा है सेवेंटी फोर परसेंट। तो बच्चों कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू में आपको डायरेक्ट याद रखना है कि ये ये वैल्यूज है, है ना। अब कैसे है क्या है उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो बच्चों हम चलते हैं संकुलन दक्षता में। ओके, तो अगर मैं कहूँ कि संकुलन दक्षता क्या है, तो बच्चों संकुलन दक्षता है किसी क्रिस्टल जालक में अवयवी कण निबिड़ संकुलन अवस्था में रहते हैं। मतलब अगर क्रिस्टल है तो सारे पार्टिकल्स क्या रहेंगे, तो हम कहेंगे हर कोई अपनी अपनी जगह पे रहेगा और पास पास में रहेगा, कणों के बीच में दूरी कम होनी चाहिए तो पैकिंग मजबूत होगी, ठीक है। तो बच्चों अवयवी कण निबिड़ संकुलित व्यवस्था में रहते हैं, परंतु अवयवी कणों द्वारा जालक का संपूर्ण स्थान नहीं घेरा जा सकता है तथा जालक में कुछ स्थान रिक्त रहता है। तो आपने पढ़ा था सौ परसेंट पैक थोड़ा ना होगा भाई, आपने पढ़ा था संकुलन दक्षता चौहत्तर परसेंट हो जाएगी, अड़सठ परसेंट हो जाएगी, या बच्चों बावन पॉइंट चार परसेंट हो जाएगी। लेकिन अगर मैं बात करूं कि क्या सौ परसेंट स्थान घेरा जाएगा, तो हम कहेंगे नहीं, सौ परसेंट प्लेस तो हम नहीं घेर पाएंगे, ठीक है। तो बच्चों हंड्रेड परसेंट एरिया नहीं ऑक्यूपाई कर पाएंगे और खाली स्थान रह जाएगा। रिक्त स्थान को हम कहते हैं अंतराकाश को, अंतराकाश या गर्त, या फिर हम क्या कहेंगे छिद्र, ठीक है। तो वॉइड कह दें, इंटरस्टिशियल्स कह दें, या आप कह दें डिप्रेशंस, ठीक है। अब किसी क्रिस्टल जालक में उपस्थित अवयवी कण जालक का जितना स्थान घेरते हैं उसे संकुलन दक्षता कहते हैं। भाई मैंने आपको कह दिया कि भाई दस बाय दस का कमरा है, ठीक है, है ना, दस लेंथ ले लो, दस विड्थ ले लो और दस हाइट ले लो, वॉल्यूम निकाल दो, तो तुम कहोगे दस इंटू दस इंटू दस हजार जो है वो मीटर ले लेते हो तो हज़ार मीटर क्यूब का कमरा है, ठीक है। अब बोलो तो बच्चे अगर हज़ार मीटर क्यूब आयतन हो गया तो अब उसमें तुम सामान रखोगे तो क्या पूरा फुल भर दोगे कि थोड़ा बहुत रखोगे, कितना रखोगे? तो तुम कहोगे अच्छा कितना परसेंट एरिया पैक कर रहा हूँ, कितना परसेंट आयतन घेर रहा हूँ, क्योंकि सामान है तो भी सामान यूँ लंबाई भी होगी, चौड़ाई भी होगी और ऊंचाई भी होगी। तो हम जनरली आयतन की बात करते हैं, तो हम कहेंगे भी ठीक है सामान द्वारा घेरा गया आयतन अपॉन कमरे का आयतन इंटू सौ। अब सामान जो है वो मान लो बीस परसेंट ही जगह रोक रहा है, तो संकुलन दक्षता बीस परसेंट हो गई हमारे रूम की। सामान फोर्टी परसेंट एरिया ऑक्यूपाई कर रहा है तो हम कहेंगे ठीक है फोर्टी परसेंट संकुलन दक्षता हो गई, है ना। तो संकुलन दक्षता का फॉर्मूला क्या बनाए बच्चों, तो हम कहेंगे संकुलन दक्षता क्रिस्टल जालक में उपस्थित गोले का आयतन अपॉन क्रिस्टल जालक का कुल आयतन इंटू सौ। अब भाई क्रिस्टल जालक में उपस्थित गोले का आयतन, तो हम कहेंगे देखो क्रिस्टल जालक में जो गोले का आयतन है, तो हम कहेंगे ना हमारे पास कौन सा जालक है बच्चों, मान लो हमारे पास जेड एस सी सी है, तो तुम्हें पता है ना कि एस सी सी में क्या होता है, कण होते हैं आठ कोनों पे, योगदान एक बटा आठ और वैल्यू एक। तो जब हम वर्गाकार निबिड़ संकुलन की बात करेंगे, सरल घनीय जालक की संकुलन दक्षता निकालेंगे तो गोले का आयतन एक रखेंगे, मतलब एक ही गोले का आयतन काम में लेंगे। लेकिन अगर तुम्हें कोई कह दे कि नहीं भाई एफ सी सी है, तो बच्चों एफ सी सी पैकिंग में क्या था, आठ कोनों पे आठ कण थे, आठ गोले, लेकिन योगदान एक बटा आठ, प्लस हर फलक के केंद्र पे एक गोला था और योगदान एक बटा दो, तो आंसर हमारा चार था। तो जब एफ सी सी की बात आएगी तो हम चार गोलों का आयतन रख लेंगे। और अगर मैं बी सी सी की बात करूं बच्चों, तो बी सी सी में क्या था, तो हम कहेंगे आठ कोनों पे आठ कण, योगदान एक बटा आठ, प्लस बॉडी के सेंटर में बीचों बीच में एक कण, योगदान कंप्लीट। तो तो जब मैं बीसीसी पैकिंग ज्ञात करूंगी ना, संकुलन दक्षता जब हम बीसीसी की निकालेंगे तो दो गोलों का आयतन रखेंगे, एफसीसी की निकालेंगे तो चार गोलों का आयतन रखेंगे, और सिंपल वर्गाकार निबिड़ संकुलन या सरल घनीय जालक की निबिड़ संकुलन निकालेंगे बच्चों, संकुलन दक्षता, तो हम एक गोले का आयतन ही रखेंगे। ठीक है, अब फाइंड कैसे करना है बच्चों, तो Board Exams में इसका थोड़ा डेरिवेशन आपको आना चाहिए। ठीक है, तो हमारे पास है सरल घनीय एकक कोष्ठिका, मतलब अगर हमारी पैकिंग वर्गाकार निबिड़ संकुलन है और अगर मैं कोष्ठिका काटूं तो सिंपल क्यूबिक कटेगी, सरल घनीय मात्रक कोष्ठिका बनेगी। ठीक है, तो बच्चों सरल घनीय मात्रक कोष्ठिका में अगर हम जाएं, <clears throat> ठीक है, और अगर हम देखें बच्चों कोष्ठिका के बारे में, ठीक है, चलो ये रख लिया हमने सरल घनीय मात्रक कोष्ठिका। अब हम देखते हैं इसके कण। तो बच्चों जो कण हैं वो आपने रखे हैं कहाँ, तो हम कहेंगे कण तो हमने रखे हैं ये कॉर्नर पे, है ना, ये कोना है, यहाँ एक बॉल है, ठीक है। और बच्चों दूसरा तो हम कहेंगे एक और बॉल है, ये ये कोना है, यहाँ पे भी एक बॉल है, ठीक है। और बच्चों ये जो दिख रहा है ना आपको, थोड़ा ऐसा लग रहा है कि हाँ ये दूर है, ऐसा नहीं है, ये बॉल्स जो है ना एक दूसरे को एक्चुअली टच करती है, इसकी टचिंग कंडीशन ये है, है ना। तो इसको थोड़ा बड़ा बना देते हैं। ये बॉल्स जो है कोने कोने वाली बॉलें जो है एक दूसरे को टच करती है। आ गया, टच हो गया कि नहीं हुआ? ठीक है, ये दिख रहा है, हो गया टच, है ना। थोड़ा सा और बना लेते हैं इसको, ये ठीक है। हम दिखाते हैं ऐसे कि भाई है ना, यहाँ पार्टिकल है, यहाँ पार्टिकल है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, और एक्चुअली सिचुएशन ये है। अब बच्चों हम मान लेते हैं कि भाई हमारे जो घन का कोना है, कोना नहीं किनारा जो है, ये लंबाई हम मान लेते हैं कितनी ए, यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये सेंटर से सेंटर की डिस्टेंस है ना, ये भी तो यही चीज़ है बच्चों ये। तो मैंने मान लिया कि घन के किनारे की लंबाई, एज लेंथ जो है वो है बच्चों ए, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं, माना घन के किनारे की लंबाई, ठीक है, जैसे या कोर की लंबाई लिख लो, एज लेंथ लिख दो, तो बच्चों किनारे की लंबाई है हमारे पास स्मॉल ए, ठीक है। अब आपको पता है कि भाई ये भी एक कोना है, ये भी एक कोना है, है ना, ये दोनों जो कोने हैं ये पार्टिकल एक दूसरे को टच कर रहे हैं, है ना। अब ठीक है, टच कर रहे हैं, है ना। अब रेडियस देखें बच्चों, <clears throat> radius देखें तो देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी तो तुमने बता दी ए। अब देखो ये गोले के केंद्र से यहाँ तक की दूरी, तो हम कहेंगे यहाँ तक की दूरी पे अगर मैं आऊँ तो ये डिस्टेंस है बच्चों आर, है ना, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी तो ये भी क्या है आर, ठीक है। तो बच्चों अगर सरल घनीय जालक है तो तुम बताओगे सरल घन में कोने के कण एक दूसरे को टच करते हैं। सरल घन में कोने के जो पार्टिकल्स हैं, कोने के कण एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, ठीक है बच्चों, कोने के कण एक दूसरे को स्पर्श करते हैं।
ठीक है, तो अब क्या करें, तो बच्चों कॉर्नर कॉर्नर है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी हमने कहा ए, और रेडियस कितनी आई तो हम कहेंगे टू आर. समझे ना मेरी बात, है ना। देखो सरल घन की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये कोने पे एक कण है, है ना, ये भी कोने पे एक कण है ये, ठीक है। तो यहाँ से लेकर इसका सेंटर ले लो बच्चों, और इसके सेंटर से यहाँ का सेंटर ले लो ये। तो ये वैसे तो ये दूरी है ए, है ना, और यहाँ देखो एक रेडियस और एक रेडियस, तो तुम्हें दिखा ए इक्वल्स टू कितने, तो हम कहेंगे टू आर. इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो बच्चों बस सिंपल सी बात लिख दो कि ओके भाई A equals to two R, ये हमारा इक्वेशन वन। अब बच्चों घन का आयतन बताएँ, तो हम कहेंगे घन का आयतन तो भाई ए क्यूब होता है, है ना। अगर कोई पूछ ले कि घन का आयतन क्या होता है तो हम कहेंगे घन का आयतन ए क्यूब होता है, ठीक है। अब ए की वैल्यू तो तुम्हें पता है ना, तो इक्वेशन एक और दो को सेट कर दो, समीकरण एक और दो से। तो बच्चों घन का आयतन फाइंड करना है तो हम कहेंगे घन का आयतन ए क्यूब, ए का मान कितना रख दूं तो तुम कहोगे ए की वैल्यू टू आर रख दूं, A equals to two R, तो घन का आयतन कितना हो गया, तो मैं कह दूंगी टू आर क्यूब. तो बच्चों दो का क्यूब, दो इंटू दो इंटू दो, टू टू ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, तो मैं कह दूंगी अच्छा भाई घन का आयतन यहाँ पे तो एट आर क्यूब आ गया। केस हमारा सिंपल क्यूबिक सरल घनीय एकक कोष्ठिका सिंपल क्यूबिक यूनिट है, ठीक है। एट आर क्यूब यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं, तो हम कहेंगे चलो घन का आयतन आ गया। अब संकुलन दक्षता का फॉर्मूला सिखाया था तुम्हें, संकुलन दक्षता का फॉर्मूला था जालक का कुल आयतन, आप एक घन पे बात कर रहे हो तो घन का कुल आयतन, क्रिस्टल जालक में उपस्थित गोलों का आयतन। तो बच्चों एससीसी की बात कर रहे हो तो एससीसी में तो एक ही गोला है, तो एक गोले का आयतन, तो गोले का आयतन पता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब है ना। वॉल्यूम ऑफ द स्फेयर क्या है तो हम कहेंगे four by three pi R cube, बस। तो बस आगे चल लो इससे, ठीक है। तो बच्चों अगर हम लिखें कि भाई सरल घन की बात चल रही है तो तुम कहोगे सरल घनीय कोष्ठिका, सरल घनीय कोष्ठिका में एक गोला या एक ही कण होता है, ठीक है। सरल घनीय कोष्ठिका में एक कण, और कण को हम स्फेयर मानते हैं बच्चों, गोला मानते हैं, ठीक है। तो एक कण या एक गोला होता है, अतः गोले का आयतन बताओ, एक गोले का आयतन लिख दो। तो बच्चों वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर लिखना है हमें, एक गोले का आयतन, तो एक गोले का आयतन हमारा होगा four by three pi R cube. ठीक है, पिछला वाला जो इक्वेशन था वो थ्री है, अब इक्वेशन जो है वो फोर है। ठीक है, एक गोले का आयतन हो गया four by three pi R. अब मैं कह रही हूँ कि नहीं, अब तो तुम संकुलन दक्षता निकालो। ठीक है, तो बच्चों संकुलन दक्षता, तो हमने क्या पढ़ा था, संकुलन दक्षता था हमारे पास गोले का आयतन या गोलों का आयतन, जो भी आपका जालक है, अपॉन घन का आयतन इंटू सौ। ठीक है, तो हम कहेंगे गोले का आयतन या घन में उपस्थित गोलों का आयतन, घन में उपस्थित गोलों का आयतन अपॉन, तो हम कहेंगे घन का आयतन और इंटू हो जाएगा बच्चों हंड्रेड। ठीक है, इंटू सौ। अब चेक कर लेते हैं। तो बच्चे सिंपल की बात कर रहे हैं हम, सरल घनीय है ना, तो सरल घन में एक ही गोला होता है, तो गोले का आयतन हो गया चार बटा तीन पाई आर क्यूब। सही है, एक ही गोला है तो गोले का आयतन हो गया चार बटा तीन पाई आर क्यूब। और बच्चों घन का आयतन तो अभी निकाला था ना, घन का आयतन कितना है एट आर क्यूब, तो बस घन का आयतन रख लेते हैं, तो हम कहेंगे भाई eight R cube into hundred. बस अब इसको सॉल्व कर लो बच्चों, तो हम कहेंगे आर क्यूब आर क्यूब तो कैंसिल कर लो, फोर और एट कैंसिल कर लो, टू हो गया है ना, तो मेरे पास आ गया pi by six into hundred. ठीक है, तो बच्चों सरल एस सी सी की संकुलन दक्षता, सरल घनीय संकुलन में संकुलन दक्षता कितनी आएगी, तो हम कहेंगे pi by six into hundred यानी कि बावन पॉइंट चार प्रतिशत है ना। सॉल्व नहीं करना है आपको, डायरेक्ट रखना है। पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रख लो, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात रख लो, तो आंसर ये है। तो हम कहेंगे ओके भाई सिंपल क्यूबिक की बात कर रहे हो तो संकुलन दक्षता बावन पॉइंट चार प्रतिशत। ठीक है, अब बच्चों इतना परसेंट एरिया तो हमारा क्या हुआ, पैक हो गया, बावन पॉइंट चार परसेंट स्थान क्या हो गया, तो हम कहेंगे पैक हो गया। तो खाली रिक्त स्थान कितना है, तो अगर तुमसे पूछेगी एस सी सी में रिक्त स्थान, तो बच्चों रिक्त स्थान कितना होगा, तो हम कहेंगे कि बावन पॉइंट चार प्रतिशत भर गया है ना, प्रतिशत ले रहे हो तो सौ में से घटा दो, तो भी सौ में से बावन भर गया तो बचा कितना फोर्टी एट पॉइंट फोर, और कम कर दो तो forty seven point six percent area जो है वो वेकेंट है। क्लियर? अगर फ्रैक्शन में पूछे तो बावन पॉइंट चार प्रतिशत ऐसे भी लिख सकते हो, एस सी सी में संकुलन दक्षता।
तो बच्चों 52.4% और फ्रैक्शन में निकालो तो five point, zero point five two four, है ना, एक में से पॉइंट पाँच दो स्थान भर जाता है। <clears throat> और रिक्त कितना है, तो वेकेंट वॉइड की बात कर रहा है, अंतराकाश या गर्त की बात कर रहा है, तो हम कहेंगे पॉइंट फाइव टू फोर भर गया तो रिक्ति होगी पॉइंट फोर सेवन सिक्स, इतनी जगह खाली रह जाएगी। और ऐसे भी कर सकते हो hundred minus pi by six, है ना, हंड्रेड माइनस या one minus pi by six बाहर हंड्रेड ले लो, hundred minus pi by six into hundred, ठीक है, यानी कि pi by six into hundred मतलब बावन पॉइंट चार प्रतिशत। रिक्ति पूछ रही हूँ तो सौ माइनस बावन पॉइंट चार को ये भी तो लिख सकते हो ना बच्चों, ये, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा, अ, सिंपल क्यूबिक में सरल घनीय जालक या सरल घनीय निबिड़ संकुलन में संकुलन दक्षता कितनी है, तो हम कहेंगे भाई 52.4%, है ना, और फ्रैक्शन में निकालें तो पॉइंट फाइव टू फोर, ठीक है। अब हम चलते हैं एफसीसी में कितनी आएगी Packing Efficiency. तो नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों हमारे पास फलक केंद्रित घनीय जालक में एकक कोष्ठिका। तो सबसे पहले हम फलक केंद्रित घनीय जालक बना लेते हैं, ठीक है भाई। फलक केंद्रित घनीय जालक हम कुछ ऐसा नहीं बनाते हैं, ये बना लेते हैं, ठीक है, ठीक है। अब बच्चों फलक केंद्रित घनीय जालक कण कहाँ कहाँ पे, तो हम कहेंगे कण तो कॉर्नर पे है, है ना, ये कॉर्नर पे है, यहाँ पे भी कॉर्नर पे है और फलक के केंद्र पे भी है। अब प्रॉब्लम क्या है कि ये तीनों कण टच करते हैं, कौन कहाँ टच करता है, तो देखो हम कहेंगे ये जो है ये इसको टच करता है और भाई ये इसको टच करता है, बस बात इतनी सी है, है ना, जो हमने बड़ी बना दी, ठीक है। ये जो तुम्हारा फलक केंद्रित घनीय जालक है, मतलब ये गोला, ठीक है, ये हो गया कोना, कितना भी बड़ा करो टचिंग कंडीशन तो मुश्किल से आएगी, है ना, ये इधर, ठीक है, और बच्चे ये वापस इधर, हम दूर दिखा रहे हैं बट ये दूर है नहीं भाई, ये टच कर रहे हैं, ठीक है। थोड़ा आइडिया लग गया कौन किसको टच कर रहा है, है ना। ये गोला जो है ये इसको टच कर रहा है, उठा नहीं सकते भाई, इसको उठाना नहीं, और ये इसको टच कर रहा है, ठीक है, <clears throat> है ना, ये इसको टच करेगा और ये इसको टच करेगा, ठीक है, क्लियर। अब वही घन की लंबाई, घन के किनारे की लंबाई, तो वो तो हम सेम लिख देते हैं, माना घन के किनारे की लंबाई। तो बच्चों घन के किनारे की लंबाई की बात करें तो वो तो हमने मान रखा है स्मॉल ए, है ना। यहाँ से यहाँ तक जाओगे तो ये डिस्टेंस तो तुम्हारी ए ही है। लेकिन इस बार मैं क्या करूँ, यहाँ पे कोई पार्टिकल इसको टच थोड़ा ना कर रहा है, है ना भाई, ये इसको टच कर रहा है और ये इसको टच कर रहा है। मुझे चाहिए फलक विकर्ण। मैं इस पॉइंट को मान लेती हूँ ए, इस पॉइंट को मान लेती हूँ बी, और इस लेंथ को, है ना, ये वाली जो लेंथ है ना, इसको मान लेती हूँ, ट्राइंगल चाहिए ना मुझे ये, ओके, है ना, ये ट्राइंगल है, ठीक है। ये दूरी जो है, हाँ पॉइंट ही ले लेते हैं ना, ठीक है, ये पॉइंट ले लेती हूँ मैं सी, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर है, कौन कहाँ टच कर रहा है भाई, ये कोना फलक केंद्र को टच कर रहा है और ये फलक केंद्र वापस कोने को टच कर रहा है, ठीक है। तो बच्चों फलक केंद्रित घनीय जालक में सेट करते हैं इसको, एक सेकेंड, हम्म, ठीक है, चलो, हम्म, अब बच्चों यहाँ मैंने मान लिया कि भाई घन के किनारे की लंबाई तो वो हो गया ए। एक सेकेंड, इसको थोड़ा और सेट कर लेते भाई आज, हम्म, ओके, ठीक है, क्लियर है अब। चलो अब इसको रफ कर देती हूँ मैं एक बार वापस से, थोड़ा ऊपर उठा लेते हैं इसको, है ना, ठीक है। तो बच्चों माना घन के किनारे की लंबाई, घन के किनारे की लंबाई, तो मैंने मान लिया कि भाई एज लेंथ जो है घन के किनारे की लंबाई है वो तो है ए। अब कौन किसको टच कर रहा है, तो मैं कहूँगी कोने वाला फेस सेंटर को टच कर रहा है और फेस सेंटर वापस कोने को टच कर रहा है, ठीक है। तो हमें बताना पड़ेगा एफसीसी में कोने का कण, है ना, कोने के कण फलक केंद्रित कण को टच करते हैं, जो फलक के केंद्र पर रखा है ना ये, है ना, फलक केंद्रित कण को, कण को स्पर्श करते हैं, ठीक है भाई, ये पार्टिकल जो है आपस में एक दूसरे को टच कर रहे हैं। ओके, अब क्या करें, तो बस अब आप एक बार इसको वापस बना दो थोड़ा सा। मान लो मैंने ये बनाया, ठीक है, हम इसको <clears throat> okay, मुझे इसको सीधा नहीं बनाना है भाई, ऐसे ही बना लेते हैं। चलो देखो, मुझे एक लेंथ चाहिए ये वाली, ये, ठीक है, ये पॉइंट आपका क्या था ए, और ये पॉइंट था सी। अब बच्चों यहाँ पे अगर हम आए कोने वाला कण है ना, तो मैं कहूँगी ये लो, ये कॉर्नर वाला पार्टिकल, ठीक है, सी को मैं बाद में लिख दूँगी, ये, ये भी कोने वाला कण, ठीक है, है ना, और ये बीच वाला कण, ठीक है, है ना। और बाउंड्री हम बना लेते हैं इसकी थोड़ी सी ब्लैक कलर से। ये एक पार्टिकल हो गया, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया, ठीक है। ठीक नहीं लग रहा, थोड़ा सा रफ कर देती हूँ, चलो वापस से बनाते हैं, ठीक है। ये पॉइंट ए है और ये आपका सी है, है ना। अब मुझे पार्टिकल्स बनाने हैं, ओके, ये कॉर्नर वाला पार्टिकल, ठीक है, बी पॉइंट वाला, ये भी कॉर्नर वाला पार्टिकल, तो हम कह रहे हैं ये हो गया हमारा ए पॉइंट वाला, ठीक है, बराबर है इनका साइज ये, और बीच वाला पार्टिकल जो है वो ये। अब वो इन दोनों को टच कर रहा है ना, फलक केंद्रित का जो है वो इन दोनों को ही टच कर रहा है, ठीक है। अब गोल नहीं बने तो थोड़ा देख लेना ये, है ना। अब हम क्या कह रहे हैं कि भाई हाँ, ये सेंटर से लेके ये सेंटर से ये सेंटर का डिस्टेंस, ओके। अब बच्चों ये सेंटर जो था हमारा <clears throat> ये था हमारे पास पॉइंट ए और ये था पॉइंट सी, नहीं सी नहीं, क्या था, पॉइंट बी, ठीक है, ये पॉइंट हमारा है बी, ठीक है। अब अगर तुम्हें ट्रायंगल दिखा, देखो ट्रायंगल ए बी और सी है ना, तो हम कहेंगे चलो ट्रायंगल ए बी सी में हम देख लेते हैं, है ना, राइट एंगल ट्रायंगल है, तो बच्चों ये ए सी लेंथ तो हम कहेंगे ए है, ये बी सी लेंथ तो भाई ये भी ए है, और ये ए बी निकाल दो तो ठीक है। तो अगर मैं ए बी निकालूं तो तुम क्या कहोगे, ए बी निकालना है तो भाई ए सी का स्क्वायर और बी सी का स्क्वायर, रूट पाइथागोरस लगा लो, तो हम कहेंगे ठीक है ए बी, तो बच्चों ए सी स्क्वायर तो आपके पास ए है, है ना। ए सी क्या है, किनारे की लंबाई तो ए है, और बी सी क्या है, तो वो भी तो किनारे की लंबाई है, वो भी स्मॉल ए है, तो ये लो, तो भाई मेरे पास ये आ गया रूट टू ए, ठीक है। और ध्यान से देखो तो भाई ये डिस्टेंस है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी, आप कह रहे हो ये दूरी मेरी रूट टू ए है, ठीक है। और बच्चों अगर रेडियस मापे तो देखो आधी रेडियस, क्योंकि सेंटर पॉइंट है ना, आधी रेडियस इसकी, ये पूरा गोला आ गया तो दो रेडियस इसकी, और ये आधा है ना इसका सेंटर आएगा, ठीक है, पूरा नहीं आएगा, तो ये आधी रेडियस मतलब एक रेडियस इसकी है ना, तो इसकी एक रेडियस, इसकी दो रेडियस, पूरा व्यास आ गया, पूरा गोला आ गया। और ये ठीक है। तो बच्चों फलक विकर्ण जो है, तो हम कहेंगे फलक विकर्ण है रूट टू ए, है ना, फेस डायगोनल, समझे ना भाई, ये तुम्हारी फलक है, है ना, ये सारी दूरियां कितनी है, तो मैं कहूँगी ये सारी दूरियां तो ए ए है, तो ये कितना होगा, तो ये फलक विकर्ण है, तो भाई ये तो रूट टू ए है, बस इसमें क्या सोचे। तो भाई ये फलक विकर्ण निकाला हमने रूट टू ए, और रूट टू ए में रेडियस कितनी है, तो तुम कहोगे ये वाली, ये वाली और ये वाली, टोटल रेडियस हो गई बच्चों फोर are, और ए कितना होगा, तो तुम कहोगे फोर बटे रूट टू आर, सही है। ए निकालो तो तुम कहोगे four R by root two, this is equation one कर देते हैं, ठीक है, ये हमारी इक्वेशन वन की ए तो आ गया हमारे पास, ओके। तो बच्चों अब तुम्हारे पास अगर ए आ गया तो घन का आयतन निकाल दो, ठीक है। थोड़ा टाइम मैंने इसको पिक्चर बनाने में ले लिया, बात तो समझ में आ गई तुम्हें कि भाई ये सिंपल मैंने कोष्ठिका बनाई। फलक विकर्ण तो तुम कहोगे भाई इस सेंटर से लेके और इस सेंटर के बीच का डिस्टेंस, ये फलक विकर्ण, तो भाई ये ए है, ये ए है, तो ये फलक विकर्ण ये ले रहे है ना, तो ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है, ये बी है और ये सी है। तो ए बी बताओ, तो ए बी बराबर क्या होगा, ए से बी के बीच की दूरी, तो तुम कहोगे A square plus A square, root ले लो तो रूट टू ए, ठीक है। अब तुम्हारे पास ए आ चुका है बच्चों, अब अगर तुम्हारे पास ए आ गया है ना, तो तुम क्या करो, ए आने के बाद में तुम ए आने के बाद क्या करें, तो हम कहेंगे ए आ गया तो घन का आयतन निकाल देते हैं, ठीक है। तो भाई घन का आयतन, ओके, आज तुम्हें लगा होगा मैडम बोर्ड में थोड़ा उलझ रही, आज इसमें थोड़ा नया सॉफ्टवेयर आया है, नया सॉफ्टवेयर को सीखने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है ना, थोड़ा अपडेट हो जाता है ना, तो जो पुरानी सिचुएशन है वो चेंज हो जाती है। तो भाई घन का आयतन तो मैं कह दूंगी ए क्यूब, ठीक है, घन का आयतन तो हम कह देंगे ए क्यूब। अब ए इक्वल्स टू कितना है, तो हमने सीखा ना भाई, ए इक्वल्स टू कितना है, तो हमने देखा A equals to four R by root two है, ठीक है। तो हम कहेंगे ओके भाई घन का आयतन ए क्यूब और ए की वैल्यू है ना। तो हमने अभी देखा था ए की वैल्यू जो है बच्चों वो है four R upon root two, ठीक है। ये हमारा समीकरण दो है ना, और ये समीकरण एक तो था ही हमारे पास पहले से ही, ठीक है। तो बच्चों समीकरण एक और दो से तुम घन का आयतन निकाल दो। ओके, तो भाई घन का आयतन, तो हम कहेंगे घन का आयतन है ए क्यूब यानी four R upon root two का क्यूब, ठीक है। अब चार का क्यूब तो चार इंटू चार इंटू चार, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, तो मैं कह दूँगी ये तो सिक्सटी फोर आर क्यूब हो गया। और रूट टू, तो बच्चों रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करो, फिर रूट, तो रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू आएगा, और ये क्या होगा तो हम कहेंगे रूट टू, है ना। तो रूट टू का जो क्यूब आएगा that will be two root two, ठीक है। ये हमारा हो गया समीकरण तीन। तो घन का आयतन आ गया। अब मुझे पता है बस एफसीसी में जितने गोले हैं उनका आयतन बता दो। संकुलन दक्षता क्या थी, गोलों का आयतन अपॉन घन का आयतन इंटू हंड्रेड। तो हम कहेंगे ठीक है। तो बच्चों एफसीसी में जेड तो चार होता है ना, क्योंकि एफसीसी में चार कण है ना या चार गोले होते हैं, ठीक है भाई, एफसीसी में चार गोले होते हैं, अतः चार गोलों का आयतन, ठीक है भाई, चार गोलों का आयतन। तो बच्चों एक गोले का आयतन कितना होता है, तो हम कहेंगे एक गोले का आयतन होता है four by three pi R cube, है ना। एक गोले का आयतन है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, चार गोलों का आयतन है तो चार से मल्टीप्लाई कर लो, ये हमारा हो गया समीकरण चार, ठीक है। अब तुम्हारे पास घन का आयतन आ गया, गोलों का आयतन आ गया, अब ले देके क्या करना है, तो हम कहेंगे संकुलन दक्षता ज्ञात करनी है, ठीक है। तो बच्चे अगर संकुलन दक्षता ज्ञात करनी है, है ना, तो आपको क्या करना है, एक पेज बढ़ जाता है, संकुलन दक्षता ज्ञात करनी है बच्चों, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, संकुलन दक्षता का फॉर्मूला लगा लेते हैं। संकुलन दक्षता इक्वल्स टू, तो तुम्हें पता है गोलों का आयतन, तो गोले हमारे पास है चार, तो चार गोलों का आयतन क्या है, तो हम कहेंगे चार इंटू चार बटे तीन पाई आर क्यूब. और घन का आयतन कितना है, तो घन का आयतन क्या है, sixty four R cube upon two root two, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा सिक्सटी फोर आर क्यूब और टू रूट टू को ऊपर ले जाते हैं, two root two multiply with hundred, ठीक है। बस अब सिंपल सॉल्यूशन ले लो, आर क्यूब आर क्यूब दोबारा कैंसिल हो गया, है ना, चार इंटू चार सोलह हो गया और सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, चार इंटू चार कितना हो गया सोलह, सोलह इंटू चार सिक्सटी फोर होता है ना, तो सिक्सटी फोर को काट दिया चार बार, ठीक है। और इसको भी काट लेते हैं टू और फोर को, तो ये कुछ आ रहा है root two pi upon six. पिछली बार तो पाई बाई सिक्स था, तो ठीक है इंटू हंड्रेड। तो बच्चे पिछली बार pi by six into hundred था तो बावन पॉइंट चार था। अब बावन पॉइंट चार को रूट टू से मल्टीप्लाई कर लो, है ना, तो थोड़ा तो ज़्यादा ही आएगा। तो बच्चे एफसीसी की जो संकुलन दक्षता है वो हमें पता है सीधी 74%। अब तुम्हें कहा जाए एफसीसी जालक में रिक्त स्थान कितना होगा, है ना, और एफसीसी जालक मतलब वही है बच्चे, सीसीपी जालक में रिक्त स्थान कितना होगा। तो बच्चों अगर 74% स्थान तुमने भर लिया तो खाली जगह कितनी होगी, 100 में से 74 घटा दो, 74% एरिया तुमने पैक कर लिया तो खाली कितना है, तो हम कहेंगे 26% खाली है। तो twenty C percent, twenty six percent area जो है वो लेफ्ट रह जाएगा, खाली रह जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका एफसीसी पैकिंग। नेक्स्ट आते हैं बच्चों <clears throat> काय केंद्रित निबिड़ संकुलन या अंतः केंद्रित घनीय एकक कोष्ठिका। भाई पैकिंग जो होगी वो काय केंद्रित होगी, कोष्ठिका जो निकलेगी हम कोष्ठिका में Packing Efficiency निकाल देंगे, पूरे जालक की आ जाएगी। ठीक है, तो हम एक बार वापस क्या करते हैं, पूरा जालक डिजाइन कर लेते हैं। हम्म, कहाँ पहुंच जाते हैं हम लोग। ठीक है, इसको तो हम हटाते हैं पहले। चलो आज लग रहा है कि मैडम का कहना ही नहीं मान रहा ये बोर्ड तो है ना। <laughs> ये चलो अब बच्चों काय केंद्रित निबिड़ संकुलन, तो हमने कणों को कहाँ रखा है, तो हम कहेंगे इस बार कण हमारे कॉर्नर पे भी है, है ना, कण जो है वो कोने पे भी है, और तो हम कहेंगे कोने के साथ साथ बॉडी के सेंटर पे भी, हर कोने पे कण है, लेकिन अब मैं हर एक पे शो नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे ना सबका काम नहीं है भाई। ये तो स-, ये ठीक है, और इसको उठा के रखते हैं यहाँ और इसको उठा के रखते हैं यहाँ। ठीक है, अब बच्चों बीसीसी जालक बनाना है तो कण कहाँ कहाँ पे, तो तुम कहोगे भाई कॉर्नर पे भी है, हर कोने पे के कण है, ये लो हर कोने पे के कण बना लेते हैं, है ना, ये ठीक है, और <clears throat> body के सेंटर में भी होता है। अब बच्चों यहाँ जो टचिंग कंडीशन है वो क्या है, तो तुम देखो टचिंग कंडीशन ये है, ये जो कोने का कण है ये इसको टच करेगा और ये इसको टच करेगा, किनारे की लंबाई हम मान लेते हैं ए, इसमें कोई लड़ाई नहीं है, ठीक है। काय विकर्ण पे कण टच करते हैं, मतलब कोने वाला बॉडी के सेंटर वाले को टच करता है और बॉडी का सेंटर वापस किसको टच करता है, कोने को, ठीक है। तो हम कह रहे हैं पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पे घन के किनारे की लंबाई लिख लेते हैं। तो हम कहेंगे ओके भाई घन के किनारे की लंबाई, तो बच्चों घन के किनारे की लंबाई तो हो गई ए, ठीक है, स्मॉल ए, है ना। अब टचिंग कंडीशन तो ये है, मान लो कि भाई ये जो पॉइंट है तुम्हारा ये है ए, है ना, ये पॉइंट है बी और ये वाला पॉइंट ले लेती हूँ सी। तो मुझे तो ए बी दूरी चाहिए, तो तुम कहोगे ए बी डिस्टेंस का विकर्ण चाहिए, है ना। ये डिस्टेंस तो तुम्हें पता है ए, और ये क्या है तो बच्चों ये तो फलक विकर्ण है, है ना। और फलक विकर्ण को मैं फाइंड करूं, पिछली बार फाइंड किया था ना, फलक विकर्ण का मान कितना था, तो देखो अगर ये ए है, ये ए है, तो ये अपने आप रूट टू ए है, इसमें क्या सोचना, ठीक है। तो बच्चों अगर मैं तुम्हें कहूं कि घन में ए सी है ना, ये जो आपका घन है इसमें फलक विकर्ण, तो तुम कहोगे हाँ फलक विकर्ण मतलब फलक पे जो डायगोनल बनाया है ए सी, तो ए सी की वैल्यू कितनी है, तो देखो अगर ये ए है, ये ए है, तो इधर रूट टू ए है, तो हम सीधा लिख देते हैं भाई फलक विकर्ण है रूट टू ए यानी कि ए सी, ठीक है। अब तो बच्चों इसमें हम एक ट्राइंगल ले लेते हैं, ट्राइंगल ए बी और सी, ठीक है, ए बी सी, है ना। और ट्राइंगल ए बी सी में मुझे क्या फाइंड करना है, तो मुझे ए बी फाइंड करना है। तो ए बी कैसे फाइंड करोगे, तो तुम कहोगे बी सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, दिख रहा है ना बच्चों, है ना। यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी फाइंड करनी है, तो ए बी सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर, ठीक है, है ना। और ए बी क्या है, तो ए बी काय विकर्ण है। काय विकर्ण निकालना क्यों चाहते हो, क्योंकि काय विकर्ण वाले कण ही आपस में टच कर रहे हैं, टचिंग कंडीशन बतानी जरूरी है। तो हम कहेंगे ओके चलो काय विकर्ण, तो बच्चे काय विकर्ण ए बी बराबर बी सी का स्क्वायर, बी सी की वैल्यू दिख रही है तो हम कहेंगे ए, है ना। और ए सी का स्क्वायर, तो भाई ए सी तो रूट टू ए था, इसका स्क्वायर कर दो, है ना, तो रूट टू का स्क्वायर तो टू हो जाएगा, तो ये two A square plus A square three A square का रूट हो जाएगा। तो हम कहेंगे रूट थ्री ए, ए बाहर रखेंगे, है ना बच्चों, ए को बाहर रखना पड़ेगा, हम्म, रूट थ्री और ए, ठीक है, क्योंकि ए स्क्वायर था ना, रूट ले लिया तो ये तो बाहर आ गया। तो ये हमारा, हम इसको कर देते हैं समीकरण एक, इसको कर देते हैं समीकरण दो, समझे। ए बी क्यों निकाला, तो हम कहेंगे भाई ए बी पे जो पार्टिकल्स थे ना वही एक दूसरे को टच कर रहे थे, ये बॉडी सेंटर पार्टिकल है, है ना। ये किसको टच कर रहा था, तो भाई यहाँ जो कोने पे कण है ना ये इसको टच कर रहा था, ठीक है। और ये जो कोने पे कण है इसको भी टच कर रहा था, ठीक है, अब तुम्हारे ए और बी गायब हो गए तो उसको मैं वापस लिख देती हूँ ताकि परेशानी ना हो। ये तुम्हारा पार्टिकल ए है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ठीक है, है ना। अब इसमें भले ही दूर दिख रहे हैं पर एक्चुअल सिचुएशन क्या है, ये टचिंग कंडीशन है, है ना, ये एक दूसरे को टच कर रहे हैं। तो मैं कह रही हूँ चलो ए बी बना लेते हैं, काय विकर्ण, ये पॉइंट जो है ये ए है और ये पॉइंट बी है, है ना। तो हम कहेंगे ये जो पॉइंट हमने बनाया है ये तीनों पार्टिकल्स को टच कर रहे हैं, ये कोने का कण है, ठीक है, ये कोने का कण, वो दूसरे कोने का कण है, ये ले लो दूसरे कोने का कण, है ना, और बॉडी के सेंटर पे तो ये तीसरा कण है, ठीक है। तो भाई अब हुआ क्या, तो ये जो था ये इसको टच कर रहा था और ये जो था ये इसको टच कर रहा था, ठीक है। <clears throat> और यहाँ के सेंटर से इस सेंटर के बीच की दूरी, तो हम कहेंगे ये तो हमने अभी निकाली, ए बी की वैल्यू हमने निकाल दी, कितनी है, ए बी बराबर कितना है, रूट थ्री। अब ध्यान से देखो तो तुम कहोगे भाई एक रेडियस तो इसकी ले लो, दो रेडियस इसकी ले लो और एक रेडियस इसकी ले लो, तो तुम्हें नजर आ रहा है रूट थ्री ए में कितने आ रहे हैं, तो हम कहेंगे रूट थ्री ए तो टू are है बस। तो अब आप बता दो, हम जानते हैं कि रूट थ्री ए में कितने आर हैं, तो हम कहेंगे भाई root three equals to four R. तो बच्चों ए कितना हो गया, तो हम कहेंगे four by root three R. ये हमारा इक्वेशन वन कर देते, इक्वेशन थ्री कर देते, ठीक है, क्योंकि हमें ए चाहिए। अब कोई पूछ ले ट्राइंगल बनाया है कि तुमने ए बी सी, तो तुम बोलो उसको, है ना, कि चूंकि बी सी सी में कण काय विकर्ण पर एक दूसरे को स्पर्श करते हैं, इसलिए हम कुछ नहीं चाहते, बस हम काय विकर्ण, है ना, हम बॉडी डायगोनल, हम यहाँ से लेके और यहाँ तक की डिस्टेंस फाइंड करना चाहते हैं और हम कुछ नहीं चाहते, ठीक है। वहाँ पार्टिकल हमें दूर दिख रहे हैं पर एक्चुअली नहीं होते, है ना। तो बीसीसी में कण काय विकर्ण पर स्पर्श करते हैं, एक दूसरे को टच ही काय विकर्ण पे करते हैं, बॉडी डायगोनल पे करते हैं, इसलिए मुझे बॉडी डायगोनल की वैल्यू चाहिए, बस मुझे ये यहाँ से यहाँ की दूरी बता दो, तो तुम कहोगे ठीक है यहाँ से यहाँ की दूरी जो है वो रूट थ्री है, बाकी हम अपने आप निपटा लेंगे कि भाई कितने आ रहे हैं। तो बच्चों ए आ गया, अब ए आ गया तो फिर तो टेंशन ही खत्म, घन का आयतन निकाल लो, ठीक है। तो हम कहेंगे अच्छा घन का आयतन, तो भाई घन का आयतन कितना है, तो हम कहेंगे घन का आयतन तो ए क्यूब है ना। <clears throat> समीकरण कितनी बन गई थी हमारे पास, तो हमारे पास तीन तो बन चुकी ऑलरेडी, तो समीकरण चार, ये हमारी समीकरण चार। अब समीकरण तीन में आपको ऑलरेडी पता है ए इक्वल्स टू कितना है, तो हम कहेंगे A equals to four R by root three है। चेक कर लो, इक्वेशन थ्री में तुमने ए की वैल्यू निकाली है ना बच्चों, ए इक्वल्स टू कितना निकाला है, four R by root three, equation three था, ठीक है। तो हमने कहा ओके समीकरण तीन और चार से समीकरण तीन और चार से तो भाई घन का आयतन वापस निकाल लो। तो बच्चों घन का आयतन था ए क्यूब, ए की वैल्यू रख दो four R upon root three और इसका क्यूब, तो चार का क्यूब चार इंटू चार इंटू चार सिक्सटी फोर हो गया क्या, तो हम कहेंगे सिक्सटी फोर आर क्यूब। पिछली बार यहाँ रूट टू था, इस बार रूट थ्री है, तो ये सॉल्व करेंगे तो थ्री रूट थ्री, ये समीकरण पाँच, घन का आयतन आ गया। अब क्या करना है, तो अब तुम, जेड बता दो, बीसीसी में कितने कण हैं, तो हम कहेंगे बीसीसी में तो दो ही कण होते हैं बस। तो बच्चों चूंकि बीसीसी का निर्माण है ना, बीसीसी कोष्ठिका लिख दो, बीसीसी कोष्ठिका का निर्माण दो गोलों से होता है, मतलब दो कणों से होता है, ठीक है। बीसीसी कोष्ठिका का निर्माण दो गोलों से होता है, अतः दो गोलों का आयतन लिख दो कुल मिला के, ओके, अतः दो गोलों का आयतन, ओके। तो बच्चे दो गोलों का आयतन, तो हम कहेंगे दो इंटू चार बटा तीन पाई आर क्यूब, समीकरण छः, ठीक है। तो घन का आयतन आ गया, गोलों का आयतन आ गया, संकुलन दक्षता निकाल लेते हैं, है ना। तो बच्चों नेक्स्ट पेज ले लें अपन। तो संकुलन दक्षता, तो हम कहेंगे संकुलन दक्षता जो है वो थी गोलों का आयतन। गोले बीसीसी में दो होते हैं तो दो इंटू चार बटा तीन पाई आर क्यूब, और घन का आयतन तो sixty four R cube upon three root three, बस सिक्सटी फोर आर क्यूब और थ्री रूट थ्री ऊपर ले लेते हैं, मल्टीप्लाई विद हंड्रेड, ठीक है। अब क्या करें, तो बस काट दो, क्या कटेगा, थ्री थ्री कट गया, सिक्सटी फोर और ये कट गया क्या, कितनी बार, सोलह बार, है ना, और ये कट गया आठ बार, आर क्यूब आर क्यूब तो सबसे पहले काटना था। चलो तो भाई संकुलन दक्षता, तो बच्चों संकुलन दक्षता इस बार कुछ अलग आई, कितनी आई, तो हम कहेंगे root three pi upon eight into hundred, है ना। संकुलन दक्षता कितनी है बच्चों, root three pi upon root three pi upon eight into hundred, ठीक है। अब बाकी तुम्हें आंसर तो याद ही है, है ना, तो आपको सीधा आंसर लिखना है भाई बीसीसी की संकुलन दक्षता कितनी है, तो हम कहेंगे इसको सॉल्व कर लो, सिक्सटी एट परसेंट। तो बच्चों बीसीसी में सिक्सटी एट परसेंट स्थान भर गया तो खाली कितना है, तो बीसीसी में रिक्त स्थान, तो तुम कहोगे सिक्सटी एट परसेंट भर गया तो खाली कितना है, हंड्रेड माइनस सिक्सटी एट कर लो, परसेंटेज में आंसर देना है तो थर्टी टू, तो सिक्सटी एट परसेंट लिख दो, इसको तुम ज़ीरो पॉइंट सिक्स एट भी लिख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे तुम क्या लिख सकते हो, पॉइंट थ्री टू भी लिख सकते हो। भाई फ्रैक्शन में देना है बत्तीस प्रतिशत है, सौ में बत्तीस परसेंट खाली, सौ में बत्तीस यूनिट खाली रहेगी और एक में पॉइंट थ्री टू क्या करेगा, खाली रहेगा, फ्रैक्शन में दे दो। ठीक है, तो ये है हमारा संकुलन दक्षता, चाहे आप सिंपल क्यूब में निकालें, चाहे आप एफसीसी में निकालें, चाहे बीसीसी में निकालें, सिंपल है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, है ना। बस आपको ये पता होना चाहिए कि पार्टिकल्स जो है वो एक दूसरे को कहाँ टच कर रहे हैं। अगर आपको टचिंग कंडीशन पता है ना कि भाई बीसीसी में काय विकर्ण पे टच करते हैं, है ना, और आप काय विकर्ण निकाल लो। और अगर एफसीसी की बात करें तो भाई एफसीसी में कण जो है वो फलक विकर्ण पे टच करते हैं, आप फलक विकर्ण निकाल लो, है ना। तो यहाँ root two A equals to four R, वहाँ root three A equals to four R, इसमें न्यूमेरिकल भी है बच्चों टचिंग कंडीशन में। और अगर सिंपल की बात करें तो सिंपल में कण कहाँ टच करते हैं, तो हम कहेंगे कोना कोने को टच करता है, बस। तो अगर आप इतनी सी चीज़ें फाइंड कर लेते हैं तो आपका काम आसान है। ठीक है, वैसे तो आपको पता होना चाहिए सिंपल का आंसर बावन पॉइंट चार, B C C sixty eight और F C C seventy four. Proof कैसे करना है तो ये प्रूफ करना है, है ना। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं बच्चों, इसमें आपको टचिंग कंडीशन पता चल जाती है, उस पर अलग न्यूमेरिकल बनता है, है ना। आपको पता चल जाता है काय विकर्ण का वैल्यू कितना है, कण कितने आ रहे हैं, फलक विकर्ण का वैल्यू कितना है, कण कितने आ रहे हैं, कॉर्नर कॉर्नर के बीच का डिस्टेंस कितना है। तो बेसिक बेसिक सी चीज़ें जो है वो आपकी क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो अब मिलेंगे अगली क्लास में जहां हम इसके आगे के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। लेक्चर अच्छा लगे तो लाइक कर देंगे। मिलेंगे next time, till then bye bye.